देश विदेश से लोग चारधामों में से एक बद्रीनाथ धाम के दर्शन करने उत्तराखण्ड आते हैं, मगर बद्रीनाथ धाम अपने आप में ऐसे कई रहस्य समेटे हुए हैं जिसके कारण लोगों की यहाँ के प्रति एक अलग मान्यता है, भक्ति भाव है। यहाँ से कोई भी भक्त खाली हाथ नहीं लौटता, मगर क्या कुछ सालों बाद भक्त बद्रीविशाल के दर्शन से वंचित हो जाएंगे? क्या कुछ साल बाद ही कोई नहीं जा पाएगा बद्रीनाथ मंदिर? ऐसे कई रहस्य जुड़े हैं इस धाम से जिनके बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं। इन रहस्यों और चमत्कारों को जानने से पहले आपको बताते हैं बद्रीनाथ धाम का नाम बद्रीनाथ कैसे पड़ा। बद्रीनाथ मंदिर अलकनंदा नदी की बाईं ओर तट पर और नर और नारायण नामक दो पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित है। इस धाम से जुड़ी दो कहानियां काफी प्रचलित हैं। पहली कि एक समय में इस धाम के आसपास जंगली बेरी यानी कि बद्री काफी ज्यादा पाई जाती थी। इसी बद्री के नाम पर इस धाम का नाम बद्रीनाथ पड़ा। इसी के साथ यहाँ से जुड़ी एक दूसरी कहानी काफी प्रचलित है। जब भगवान विष्णु यहाँ तपस्या में लीन थे तो उस दौरान इतना ज्यादा हिमपात हुआ कि भगवान विष्णु भी पूरी तरह बर्फ में डूब चुके थे। उस समय माता लक्ष्मी से उनकी यह दशा देखी ना गई और उनके पास ही माता लक्ष्मी ने एक बेरी यानी कि बद्री के वृक्ष का रूप धारण कर लिया और भगवान विष्णु को वर्षा और हिम से बचाने लगी। कालांतर में जब भगवान विष्णु ने आंखें खोली तो देखा कि मां लक्ष्मी स्वयं हिम से ढकी हुई है। इसके बाद भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी के तप को देखते हुए कहा कि हे प्रिय, तुमने भी मेरे समान ही तप किया है, इसलिए इस धाम को मुझे तुम्हारे साथ पूजा जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि क्योंकि तुमने बद्री वृक्ष का रूप धारण कर मेरी रक्षा की, इसलिए मुझे भी बद्री के नाथ यानी कि बद्रीनाथ के नाम से जाना जाएगा। अब आपको बताते हैं कि क्यों कुछ वर्षों बाद कोई भी बद्रीनाथ धाम के दर्शन नहीं कर पाएगा। पुराणों के अनुसार भूकंप, जल प्रलय और सूखे के बाद जब गंगा नदी का इस धरती से नामो निशान मिट जाएगा तो बद्रीनाथ और केदारनाथ धाम भी भक्तों को कभी नहीं दिखेंगे। अब आप सभी के मन में आ रहा होगा कि ऐसे कैसे मंदिर अचानक से गायब हो जाएगा, मगर मंदिर कहीं गायब नहीं होगा, बल्कि इस मंदिर तक जाने का रास्ता हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। दरअसल जिन दो पर्वत श्रेणियों के बीच बद्रीविशाल का ये मंदिर स्थित है, यानी कि नर और नारायण पर्वत, जब ये दोनों पर्वत आने वाले कुछ वर्षों में एक दूसरे से मिल जाएंगे तो बद्रीनाथ धाम तक आने का रास्ता बंद हो जाएगा, जिससे कि भविष्य में किसी को भी बद्रीनाथ मंदिर के दर्शन नहीं हो पाएंगे। माना जाता है कि जोशीमठ में नरसिंह भगवान की मूर्ति का एक हाथ हर वर्ष पतला होता जा रहा है। जिस दिन यह हाथ गायब हो जाएगा उस दिन ये दोनों पर्वत एक दूसरे से जुड़ जाएंगे और बद्रीनाथ धाम जाने का रास्ता बंद हो जाएगा। इसके बाद भविष्य में भविष्य बद्री नाम के नए तीर्थ स्थल का उद्गम होगा। बद्रीनाथ धाम में भगवान विष्णु ने बाल रूप में अवतार लिया था, वो इसलिए क्योंकि उनसे पहले यहाँ भगवान शिव और माता पार्वती रहा करते थे। एक दिन भगवान शिव और माता पार्वती देखते हैं कि उनके द्वार पर एक बालक बहुत तेज तेज रो रहा है। माता पार्वती ये देखकर चुप न रह सकी और वे बच्चे की तरफ जाने लगी।
भगवान शिव ने उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की और साथ ही समझाया भी कि इस निर्जन इलाके में यह अकेला बच्चा कैसे आ सकता है। लेकिन उस बालक का रोना ममता से भरी माता पार्वती से देखा ना गया और माता पार्वती ने झट से बालक को गोद में उठा लिया और अंदर लाकर दूध पिलाने लगी। इसके बाद माता पार्वती बच्चे को घर में छोड़कर भगवान शिव के साथ नजदीक के गर्म पानी के झरने में स्नान करने चली गई। लेकिन जब वे वापस लौटे तो उन्होंने देखा कि घर का दरवाजा अंदर से बंद है। ऐसे में माता पार्वती आश्चर्यचकित रह गई और बोली, ऐसा कैसे हुआ? इस पर भगवान शिव बोले कि मैंने पहले ही कहा था बच्चे को मत उठाओ, वह कोई साधारण बालक नहीं, लेकिन तुमने मेरी एक न सुनी। माता पार्वती बोली, अब हम क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे? तब भगवान शिव बोले, यह तुम्हारा प्रिय बालक है, इसलिए मैं इसे कोई हानि नहीं पहुंचा सकता। अब हमारे पास सिर्फ एक ही विकल्प बचता है कि हम अपने लिए कोई दूसरा ठिकाना ढूंढ ले। तब भगवान शंकर ने वहां से कूच कर केदारनाथ में अपना नया ठिकाना बनाया। badrinath धाम से जुड़ा एक रहस्य है कि धाम के कपाट बंद होने के बाद भी यहाँ बद्रीविशाल की पूजा की जाती है। अब इस दौरान इनकी पूजा कौन करता है ये जान लेते हैं। कहा जाता है कि कपाट बंद होने के बाद छह महीनों तक देव ऋषि नारद भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करते हैं और जब मंदिर के कपाट खोले जाते हैं तो जो ज्योति कपाट बंद करने से पहले जलाई जाती है वह कपाट खुलने के बाद भी जलती हुई मिलती है। badrinath से जुड़ा एक रहस्य ये भी है कि यहाँ शंख नहीं बजाया जाता। वैसे तो हर मंदिर में शंख बजाना काफी शुभ माना जाता है, मगर badrinath में इस पर रोक है। इसके दो अलग-अलग कारण हैं। पहला कारण है कि badrinath मंदिर बर्फ से ढका हुआ रहता है। ऐसे में शंख बजने से इससे निकलने वाली ध्वनि बर्फ से टकरा सकती है, जिससे बर्फीला तूफान आने का खतरा बढ़ सकता है। इसके साथ ही badrinath में शंख ना बजाए जाने का एक आध्यात्मिक कारण भी है। शास्त्रों की माने तो एक बार मां लक्ष्मी badrinath में बने तुलसी भवन में ध्यान कर रही थी, तभी भगवान विष्णु ने शंखचूर्ण नामक राक्षस का वध किया। अब हिंदू धर्म के अनुसार विजय पर शंखनाद किया जाता है, लेकिन विष्णु जी ने लक्ष्मी जी का ध्यान भंग ना हो इसलिए शंख नहीं बजाया। तब से badrinath में शंख नहीं बजाया जाता। इसके साथ ही badrinath के तपकुंड से जुड़ी एक मान्यता भी है। पुराणों के अनुसार badrinath के जिस हिस्से में विष्णु जी ने तप किया था, आज वो जगह तपकुंड के नाम से जानी जाती है। इस कुंड में हर मौसम में गर्म पानी रहता है। कहते हैं कि जो भी इस जल से स्नान करता है उसके स्किन की दिक्कत समेत दूसरी परेशानियां भी दूर हो जाती है। वहीं badrinath मंदिर में भगवान विष्णु की मूर्ति शालिग्राम के रूप में विराजमान है। माना जाता है कि आठवीं शताब्दी में आदि शंकराचार्य ने नारद कुंड से भगवान विष्णु की इस मूर्ति को निकालकर स्थापित किया था। तो ये थी badrinath से जुड़ी कुछ रोचक बातें और अब आपको बताते हैं कि आपको badrinath धाम तक कैसे पहुंचना है। ऋषिकेश से badrinath धाम लगभग दो सौ छियानवे किलोमीटर है और दिल्ली से 525 किलोमीटर। ऋषिकेश बस स्टेशन से बद्रीनाथ के लिए नियमित अंतराल पर बसें चलती रहती हैं और सुबह होने से पहले ही ये बस सेवाएं शुरू हो जाती हैं। जोशीमठ के बाद सड़क संकीर्ण है और सूर्यास्त होने के बाद सड़क मार्ग पर यात्रा करने की अनुमति नहीं होती। इसलिए यदि कोई ऋषिकेश बस स्टेशन पर बद्रीनाथ के लिए बस लेने से चूक जाता है तो उसे रुद्रप्रयाग, चमोली या जोशीमठ तक की बस लेनी होती है और यहाँ से बद्रीनाथ तक बस या कैब के द्वारा सफर करना होता है। तो ये थी बद्रीनाथ से जुड़ी कुछ रोचक बातें और जानकारी कि आप कैसे यहाँ तक पहुँच सकते हैं। आपको ये वीडियो कितनी इन्फॉर्मेटिव लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।